हेलो दोस्तों, स्वागत है Polytechnic Studies पे। मैं हूं आरके सिंह एंड हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे engineering mechanics चैप्टर चल रहा था Simple lifting machine. तो दोस्तों प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने बात किए थे सिंपल wheel and axle के बारे में एंड आज के इस क्लास में हम लोग उसी का एक इम्प्रूव वर्जन को सीखने वाले हैं जिसको कहते हैं Differential Wheel and Axle. तो आप लोगों से मेरा एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने प्रीवियस क्लास नहीं देखा है तो सबसे पहले तो प्रीवियस लेक्चर आप लोग देख लीजिए, सिंपल wheel and axle का जो कंसेप्ट है उसको क्लियर कर लीजिए। उसके बाद अगर इस वीडियो को देखेंगे तो आज का ये कंसेप्ट आपको बिल्कुल हलवा जैसा लगेगा, बहुत ही ईजी लगेगा। ओके, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा engineering mechanics प्लेलिस्ट का लिंक। उस लिंक पे क्लिक करते ही डायरेक्ट चले जाएंगे प्लेलिस्ट में। प्लेलिस्ट में आपको सारे क्लासेस जो अवेलेबल हो जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग बात करेंगे Differential Wheel and Axle के बारे में। Differential Wheel and Axle के बारे में। तो मैंने आप लोगों को प्रीवियस क्लास में सिंपल wheel and axle का जो प्रैक्टिकल एग्जांपल है उसको बताया था कि जो गांव में कुआं होता है, ठीक है, गांव में जो कुआं होता है वहाँ से पानी निकालने के लिए हम लोग एक सिस्टम का यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे कि ये कुआं हो गया हमारा, कुआं के दोनों साइड क्या होगा, दो पिलर होगा, ओके, एंड इस दो पिलर के ऊपर ऐसे एक सैप लगाया होगा जो कि ऐसे फ्रीली आपका घूम सकता है, ओके, फ्रीली ये आपका घूम सकता है। एंड इसमें हम लोग दो अलग-अलग तरह के जो सिलेंडर है वो लगाते हैं, ठीक है। एक आपका लार्जर डायमीटर का, दूसरा आपका स्मॉलर डायमीटर का। जो लार्जर डायमीटर का होगा उसको हम लोग कहते हैं व्हील एंड जो स्मॉलर डायमीटर का होता है उसको हम लोग कहते हैं एक्सेल। तो व्हील में जो रस्सी को हम लोग लपेटेंगे, ठीक है, व्हील में जो रस्सी को हम लोग लपेटेंगे, ओके, वहाँ पे उस रस्सी पे हम लोग लगाते हैं एफोर्ट एंड जो आपका, जो आपका क्या होगा, जो आपका एक्सेल पे रस्सी लपेटा होगा उस वो डायरेक्ट अंदर चला जाएगा कुआं का एंड वहाँ पे एक बाल्टी को ऐसे रखा जाता है, ठीक है। उस रस्सी के दूसरे छोर पे जो है एक बाल्टी को बंधा रखा जाता है। जब हम लोग इस रस्सी को खींचेंगे तो ये बाल्टी जो है ऊपर आएगा एंड इसको जब ढीला करेंगे, छोड़ेंगे तो ये आपका बाल्टी जो है नीचे चला जाएगा, पानी में डूब जाएगा, फिर वो भर जाएगा एंड इसको फिर खींचेंगे तो ये ऊपर आ जाएगा। तो ये होता था आपका simple wheel and axle, okay, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो, आज हम लोग जो बात करने वाले हैं Differential Wheel and Axle, इसमें एंड सिंपल व्हील एक्सिल में क्या डिफरेंस है, क्या मतलब अलग बात क्या है।
अलग बात यह है कि यहाँ पे हम लोग, यहाँ पे हम लोग जितना एफर्ट अप्लाई कर रहे थे, ठीक है, इसी लोड को लिफ्ट कराने के लिए इस मशीन पे उससे भी कम एफर्ट जो है हमें लगाना है, क्योंकि ये इम्प्रूव वर्जन है तो हमें और भी कम एफर्ट देना है, बहुत ही काम जो है बहुत ही ईजी हो जाएगा। ओके, कम से कम एफर्ट लगाते हुए हम लोग हैवी से हैवी लोड को जो है लिफ्ट करा सकते हैं यहाँ पे। ओके, तो ये है फ़ायदा simple wheel and axle and different wheel and axle के बीच। डिफरेंट wheel and axle में हम लोगों को same amount of load lift कराने के लिए कम एफर्ट डालना होता है। ओके, एंड इसका अगर प्रैक्टिकल एग्जांपल की बात करूँ तो ये जो Differential Wheel and Axle है ये जनरली गैरेज पे यूज़ होता है, कार को जब ठीक करा जाता है, ठीक है, कार को उठाने के लिए इसका यूज़ करा जाता है। वहाँ पे देखिएगा, किसी गैरेज में देखिएगा कि जो यहाँ पे आपका एफर्ट डाला जाता है वो बहुत ही ईजिली डाला जाता है। जो इंसान इसको खींचता है ना, ठीक है, वो बहुत ही ईजिली रस्सी को इस तरह से खींचता जाता है एंड उधर जो है कार जो है अपने आप लिफ्ट हो जाता है। ओके, तो ये फ़ायदा है कि हम लोग एक कार को लिफ्ट करा रहे हैं लेकिन हमें पता भी नहीं चल रहा है कि हम लोग कार को लिफ्ट करा चुके हैं। ओके, इतना कम एफर्ट डालना होता है। चलो, तो इसके बारे में हम लोग डायरेक्ट डायग्राम से स्टार्ट करते हैं, डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं, देन उसके बाद धीरे-धीरे सारी चीज़ों को जो है हम लोग समझेंगे। ओके, तो यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे आपका दो एक्सेल लगाया जाता है, ठीक है। जैसे कि सिंपल wheel and axle में सिर्फ एक ही एक्सेल था, एक ही व्हील था। यहाँ पे दो एक्सेल रहेगा, एक व्हील रहेगा। व्हील के बदले हम लोग हैंडल भी लगा सकते हैं, तो उसके लिए भी देखेंगे। तो पहले हम लोग व्हील की ही बात कर लेते हैं। ओके, यहाँ पे पहले मैं एक सेप्ट ड्रॉ कर लेता हूँ, सेप्ट। अब इस सेप्ट को फ्री में फ्रीली रोटेट कराने के लिए बियरिंग सिस्टम लगाना होगा। तो यहाँ पे मैं लगाया एक bearing system, that is our bearing system, ठीक है। ओके, इधर भी लगा देता हूँ एक बियरिंग सिस्टम ताकि ये फ्रीली जो है रोटेट कर पाए। ओके, ये हमारा बियरिंग सिस्टम हो गया, ठीक है। चलो, यहाँ पे एक छोटा डायमीटर का एक्सेल रहेगा, दो एक्सेल रहेगा, दो में से एक का डायमीटर छोटा रहेगा एंड दूसरा का जो डायमीटर है थोड़ा इससे ज़्यादा रहेगा। ओके, ये हमारा क्या हो गया, दो अलग-अलग एक्सेल हो गया, एक लार्जर डायमीटर का, दूसरा स्मॉलर डायमीटर का, ठीक है। तो आपको ये बात याद रखना है, Differential Wheel and Axle में दो एक्सेल लगाया जाता है, दो एक्सेल लगाया जाता है जिसका डायमीटर कम होता है एंड एक का डायमीटर आपका ज़्यादा होता है। एंड हमें व्हील भी सेट करना है, तो चलो इसको मैं एक्सटेंड करा देता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पे हम लोग जो है व्हील को लगाएंगे, ठीक है। तो व्हील जो होगा वो एक्सेल से लार्जर डायमीटर का होगा, इन दोनों से बड़ा होगा ये। तो यहाँ पे हमें फिर से एक बेयरिंग लगाना है, तो यहाँ पे मैंने लगाया बेयरिंग। ओके, तो ये हमारा क्या हो गया, this is our wheel, this is our wheel and ये इसको हम लोग लगते हैं axle of larger diameter dia and small स्मॉल डाया एक्सेल, ठीक है, स्मॉल डायमीटर का एक्सेल, ये हो गया आपका। चलो तो फिर अब रस्सी को लपेटा जाएगा। रस्सी की जगह पे हम लोग केबल का यूज़ करते हैं। जब हैवी लोड की बात आता है तो हम लोग केबल का यूज़ करते हैं। तो केबल बहुत तरह के केबल होते हैं, आप लोग देखे होंगे बहुत तरह के केबल होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोग अब ऐसे रस्सी को लपेटेंगे। चलो ये लाइन जो है स्ट्रेट नहीं हो रहा है मुझसे, कोई बात नहीं। ऐसे हम लोग यहाँ पे जो है एफोर्ट डालेंगे। This is our effort point, okay, ठीक है। अगर इसको हम लोग खींचेंगे तो ये जो व्हील है ये ऐसे घूमेगा, ओके, ये ऐसे घूमेगा, ठीक है ना। तो उससे क्या होगा कि अब इसका मैं आपको ये बता देता हूँ, इसका भी यहाँ पे भी हम लोग रस्सी को जो है ऐसे लपेटेंगे, रस्सी को जो है ऐसे लपेटेंगे हम लोग, एक रस्सी आपका ऐसे नीचे चला आएगा, ओके, एक रस्सी जो है ऐसे नीचे चला आएगा एंड इधर से ऐसे घूमते हुए वो ऐसे जाएगा, ऐसे ही अंदर से ये चला गया उधर, ठीक है, ओके, ये ऐसे ऐसे आपका घूमेगा, फिर इसको मतलब ऐसे लपेटा गया है, ओके, ठीक है ना। चलो ये आपको डायग्राम समझ में आ गया। तो फिर यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या लगाया जाता है, एक हुक लगाया जाता है एंड इस हुक में भी आपका क्या रहता है, एक पुली रहता है, ओके, पुली जैसा रहता है यहाँ पे, ताकि ये आपका फ्रीली रोटेट कर सके। तो इसको ऐसे सिस्टम पे रखा जाता है, दिस इज़ लाइक ऐसा एक हुक रहता है इसमें, यहाँ पे हम लोग लोड को जो है लगाते हैं, ओके। एंड ये जो ये जो आपका हुक है दोस्तों, ये हम लोग फ्रीली केबल में, पूरा केबल में जो है मूव करा सकते हैं, क्योंकि ये यहाँ पे जो बियरिंग लगाया गया है, यहाँ पे पुली लगाया गया है, ये आपका फ्रीली रोटेट करता है, ओके। तो अब फंक्शन को समझ लेते हैं। देखो जब हम लोग एफोर्ट लगाएंगे, जब हम लोग एफोर्ट लगाएंगे तो आपको क्या लगता है ये क्या होने वाला है। जब हम लोग इसको ऐसे खींचेंगे तो ये रस्सी जो है ये खुलने लगेगा, ठीक है। अगर हम लोग एक बार इसको पूरा घुमा देते हैं, इस व्हील को जो है एक बार पूरा घुमा देते हैं, तो ये जो सेप्ट से जुड़ा है ये सेप्ट भी पूरा एक बार घूमेगा एंड इस सेप्ट से ये एक्सल भी जुड़ा है तो ये भी एक बार घूमेगा एंड ये भी आपका एक बार घूमेगा। मतलब इसका one rotation is equal to इसका one rotation is equal to इसका वन रोटेशन, तीनों जो है एक बार घूमेगा, ओके, ठीक है। तो हम लोग अगर इसको ऐसे नीचे खींचेंगे तो ये खुलने लगेगा एंड यहाँ पे आपको सिस्टम देखने को मिल रहा है, ये खुलेगा तो ये आपका क्या होगा, ये लपेटना चालू कर देगा एंड ये भी आपका खुलेगा, एक खुलेगा एक इसको लपटेगा, ओके, ठीक है।
तो ऐसा होता है सिस्टम। इसको खोलेंगे तो ये आपका रस्सी को जो है ऊपर की तरफ खींचेगा, लपेटेगा एंड ये खुलने लगेगा। बात समझ में आया, डायग्राम से समझ में आ रहा है, ठीक है ना। चलो, मतलब यहाँ पे जो दो एक्सिल है, ठीक है, ये जो दोनों एक्सिल है, एक रस्सी को खोलेगा, एक रस्सी को लपटेगा, ऐसा होता है इसका फंक्शन। अब हम लोग इस रस्सी को अलग तरीके से भी लगा सकते हैं। ये खुलने से ये खुलता है तो ये लपटेगा, अगर ये खुलने से ये खुलता है तो ये लपटेगा, ठीक है। एक बात ये हो गया। दूसरा क्या है, ये खुलने से अब ये खुलेगा तो ये लपटेगा, ऐसे सिस्टम बनाया जाता है। चलो बात समझ में आया। चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे क्या करेंगे, अभी हम लोग इसका डायमीटर लेते हैं। दिस इज़, इसका डायमीटर जो है, ये जो डायमीटर है व्हील का, दिस इज़ डी, एंड इसको हम लोग लेते हैं डी वन, ठीक है। ये लगभग ऐसा होगा, तो this is our D one, and ये छोटा वाला कुछ ऐसा है, तो ये है हमारा डी टू। यहाँ पे इसको हम लोग लिख देते हैं D is equal to diameter of wheel, ठीक है। डी वन क्या होगा, डायमीटर ऑफ लार्जर एक्सेल, मतलब जो एक्सेल ज़्यादा डायमीटर का है उसका, and D two diameter of smaller axle. And इन तीनों को किस तरह से ज्वाइन किया जाता है, one, one rotation of wheel is equal to one rotation of larger axle is equal to क्या होता है, one rotation of, of smaller axle, ठीक है। ओके, कुछ इस तरह से इसको कनेक्ट किया जाता है ताकि एक बार अगर व्हील को घुमाएंगे तो उससे एक बार ये भी घूमेगा एंड एक बार ये भी घूमेगा, तीनों जो है एक बार एक बार करके घूमेगा। ओके, चलो अब चले जाते हैं हम डायरेक्ट जो है फॉर्मूला पे चले जाते हैं। तो इस मशीन का जो है वेलोसिटी रेशियो निकालना है। वेलोसिटी रेशियो क्या है, वेलोसिटी रेशियो क्या है बोलो। Velocity ratio is the ratio between the distance move by the effort and distance move by the distance move by the load. Okay, तो वेलोसिटी रेशियो क्या होता है ये मैं आप लोगों को बहुत बार जो है बता चुका हूँ। एंड जब मैंने इन सभी चीज़ों को पढ़ाया था तब, तब भी मैंने बताया था कि ये पूरा चैप्टर में जो है काम पे लगने वाला है। What is velocity ratio? Velocity ratio है, um, distance, distance moved by effort, ठीक है, एंड इधर क्या होगा, distance moved by load. तो यहाँ पे लोड को मैंने कनेक्ट नहीं किया, चलो यहाँ पे मैं लोड को जो है लगा देता हूँ, this is our load. Okay, यहाँ पे इसको ऐसे कनेक्ट करके रखा गया है, ठीक है। चलो, तो ये होता है हमारा वेलोसिटी रेशियो। तो वेलोसिटी रेशियो इस मशीन के लिए कैसे निकालेंगे? अभी ये तो हमें पता है कि एक रोटेशन में कितना घूमेगा बोलो, इसका जो, अ, सर्कमफेरेंस होता है व्हील का वही घूमेगा। सर्कमफेरेंस ये हमारा पूरा व्हील हो गया, इसको मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया। तो देखो इस पॉइंट को अगर हम लोग घुमा के फिर इस जगह पे ले आएंगे, मतलब वन रोटेशन इसका एक चक्कर पूरा करेंगे तो कितना घूमेगा ये पॉइंट बोलो, इसका जो सर्कमफेरेंस होता है, ठीक है, इसका जो सर्कमफेरेंस होता है उसी को हम लोग कहेंगे इसके डिस्टेंस। तो ये होगा क्या, इसका डायमीटर अगर d है तो इसका जो सर्कमफेरेंस होगा this is pi d, this is pi d. Okay, तो यहाँ पे लिख लेते हैं सारी चीज़ों को, फॉर, फॉर नहीं, in, in one rotation, rotation, in one rotation, in one rotation of wheel क्या होगा, डिस्टेंस कितना होगा, पाई डी होगा, ठीक है। In one rotation of wheel string, string ही लिखते हैं यहाँ पे, string is, string is unwind, string is unwind वो होता है pi d. Okay, and in one rotation of larger axle, larger axle कितना खुलेगा बोलो, लार्जर एक्सेल कितना खुलेगा, लार्जर एक्सेल खुलेगा कितना खुलेगा बोलो, लार्जर एक्सेल कितना खुलेगा, यहाँ पे ये खुलेगा आपका, हम्म, इसका डायमीटर d है, डी वन है तो पाई डी वन। ओके, अच्छा ये खुलने से ये आपका क्या हो रहा है, रैप्ट हो रहा है, ठीक है। And in one rotation, in one rotation of smaller, smaller axle unwind कितना खुलेगा यहाँ पे बोलो, पाई डी टू, ठीक है। बात समझ में आया?
एक चक्कर में इसका कितना खुल रहा है, कितना रस्सी जो है खुल रहा है, पाई डी खुल रहा है, ठीक है। इसका कितना रस्सी जो है वो रैप हो रहा है बोलो, ये इतना हो रहा है, ठीक है। एंड इस, इसका कितना खुल रहा है, इतना खुल रहा है, ओके, इतना खुल रहा है। तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट, मतलब इन दोनों मिलके कितना रस्सी खुल रहा है, क्योंकि एक, एक तो आपका रस्सी को खोल रहा है तो दूसरा लपेट रहा है, तो एज ए रिजल्ट दोनों का जो है, दोनों का कॉम्बिनेशन से कितना रस्सी खुल रहा है, तो वो हम लोग कैसे निकालेंगे, एक से एक को माइनस कर देंगे, ठीक है, एक से जो है एक को हम लोग माइनस कर देंगे। तो फिर इतना आप लोगों ने लिख लिए हैं, तो फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। Net length that is wound by the axles, ठीक है, दोनों के वजह से कितना रस्सी आपका वुंड हो रहा है, लपेटा जा रहा है, वो कैसे निकालेंगे, वो हम लोग निकालेंगे पाई डी वन, पाई डी वन, ठीक है, माइनस ये कितना रस्सी को लपेट रहा है, इतना रस्सी को लपेट रहा है, लेकिन ये कितना खोल रहा है, pi D one, pi sorry pi D two, ठीक है। तो ये जो है नेट लेंथ हमें मिल गया है, ये जो है नेट लेंथ मिल गया है कि कितना रस्सी हमारा लपेटा जा रहा है इसके खोलने से, ओके। लेकिन देखो यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ रस्सी जो है यहाँ पे ये आपका दो हिस्सों में बांट गया है, मतलब जितना खुल रहा है या फिर जितना लपेटा जा रहा है उसका आधा ही हमें मिलेगा यहाँ पे इफेक्टिव, ठीक है, आधा ही मिलेगा क्योंकि ये दो हिस्से में बटा हुआ है, ओके, जितना खुलेगा उसका दो हिस्से में बढ़ जाएगा। तो आफ्टर ऑल हमारे पास क्या मिल रहा है, हमारे पास मिल रहा है the distance, the distance moved by load, ठीक है। तो कितना डिस्टेंस मूव होगा दोस्तों, जितना रस्सी टोटल लपेटा जाएगा उसका आधा ही होगा, तो ये होगा हमारा pi D one minus pi D two by two, okay. तो इतना जो है लोड डिस्टेंस मूव करेगा, ओके, पूरा एक चक्कर में कितना डिस्टेंस मूव करेगा, इतना डिस्टेंस मूव करेगा हमारा लोड। एंड एफर्ट कितना मूव करेगा, पाई डी, एफर्ट कितना मूव करेगा, पाई डी मूव करेगा। तो फिर हम लोग यहाँ से जो है वी आर निकाल सकते हैं, तो जो है हम लोग यहाँ से वी आर निकाल सकते हैं, तो इसको निकालते हैं वी आर. अभी सारे वैल्यूज़ को हम लोग लगा देते हैं यहाँ पे।
चलो तो डिस्टेंस मूव बाय एफर्ट कितना मिला हमें, pi D. Distance move by the load ये हमें मिला pi D one minus pi D two by two. Okay, तो देखो इसको सिंप्लीफाई करते हैं, टू को ऊपर ले जाएंगे तो टू पाई डी होगा एंड नीचे होगा पाई को कॉमन लेते हैं तो D one minus D two, pi pi cut जाएगा तो हमारे पास रहेगा two D by D one minus D two. ठीक है, this is our, this is our क्या velocity ratio for this machine. Okay, velocity ratio समझ में आया? वेलोसिटी रेशियो कैसे निकाले हैं? वेलोसिटी रेशियो हम लोगों ने ऐसे निकाले हैं two D by D one minus D two, ये है वेलोसिटी का फॉर्मूला। ओके, वेलोसिटी का फॉर्मूला हमें मिल गया, वेलोसिटी रेशियो का फॉर्मूला मिल गया, तो हम, अब हम लोग मैकेनिकल एडवांटेज भी निकाल लेते हैं। मैकेनिकल एडवांटेज क्या होगा? मैकेनिकल एडवांटेज हम लोग जानते हैं load by effort. Okay, this is our mechanical advantage and this is our velocity ratio. तो इन दोनों के सारे हम लोग निकाल सकते हैं efficiency of the machine. Okay, efficiency, तो एफिशिएंसी क्या होगा? M A by V R. तो एम ए है हमारे पास W by P and V R कितना मिला है two D by D one minus D two. इसको सिंप्लीफाई करो, क्या मिलेगा? इसको सिंप्लीफाई करने से क्या मिलेगा हमें, क्या मिलेगा बोलो? इसको मैं हटा देता हूँ पूरा। तो आप लोग जो है एक एक करके सारी चीज़ें जो है लिखते जाइए, ठीक है, क्योंकि मेरे बोर्ड पे कम जगह है तो फिर मैं एक साथ सारी चीज़ों को जो है लिख नहीं सकूँगा। अगर सारी चीज़ों को एक साथ लिखना है तो फिर इसको मुझे इरेज करना होगा, डायग्राम को इरेज करना होगा, लेकिन डायग्राम को मैं इरेज नहीं करने वाला क्योंकि डायग्राम के सारे मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ। तो ये देखो, इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो D one minus D two, okay, नीचे होगा टू डी, ठीक है, टू डी, ओके। तो हमारे पास अल्टीमेटली ये जो है फॉर्मूला हमें मिल गया है, W D one minus D two and नीचे होगा two P D. This is our efficiency. Okay, ये हमारे पास मिल गया है एफिशिएंसी। तो इस मशीन के लिए अगर आपको एफिशिएंसी निकालने बोला जाए तो आप लोग क्या करेंगे, डायरेक्ट जो है इस फॉर्मूला का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप लोग एनालाइजिंग प्रोसेस से जो है यहाँ तक पहुँच सकते हैं। ओके, अगर आपको पूरा कंसेप्ट पता होगा ना तो आप लोग फॉर्मूला याद नहीं रखेंगे, सिर्फ इसका कंसेप्ट याद रखने से आपको काम हो जाएगा। ओके, पहले तो आपको मैकेनिकल एडवांटेज निकालना है, वेलोसिटी रेशियो निकालना है, वो कैसे निकालते हैं, चीज़ें बहुत ही आसान है, मैंने आप लोगों को समझा दिए हैं। वेलोसिटी रेशियो मैंने कैसे निकाला, मैकेनिकल एडवांटेज कैसे निकाला, देन उसके बाद एफिशिएंसी कैसे निकाला, बहुत ही सिंपल है। ओके, अगर आपको मैकेनिकल एडवांटेज पता चल जाता है, वेलोसिटी रेशियो पता चल जाता है, तो आप लोग इसी फॉर्मूला से जो है, जो कि हम लोग ऑलरेडी सीख चुके हैं इस फॉर्मूला को, इसी से हम लोग उसको एफिशिएंसी जो है निकाल सकते हैं। ओके, चलो ये हमारा पास एक फॉर्मूला आ गया। इस फॉर्मूला को आप लोग ऐसे मार्क करके रखिएगा। ओके, चलो तो देखो अब अगर इस व्हील के जगह पे हम लोग, इस व्हील के जगह पे हम लोग एक हैंडल लगा देंगे तो उसके लिए क्या केस बनेगा, उसके लिए वेलोसिटी रेशियो क्या बनेगा बोलो, उसके लिए वेलोसिटी रेशियो क्या बनने वाला है। चलो यहाँ पे मैं आपको एक हैंडल ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। और ये हमारे पास एक हैंडल है जो कि हम लोगों ने इसको लगा दिए हैं ऐसे, ठीक है। ओके, यहाँ से पकड़ के जो है हम लोग इसको घुमाएंगे एंड इसका जो इफेक्टिव लेंथ है सेंटर टू सेंटर, ये डिस्टेंस आपका क्या है, एल है, ठीक है, ये डिस्टेंस जो है ये एल है। तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा वेलोसिटी रेशियो का, बोलो वेलोसिटी रेशियो का फॉर्मूला फॉर हैंडल फिक्स्ड, ये होगा हमारे पास four L by D one minus D two, ठीक है, four L D one minus D two, okay, ठीक है ना। तो डी के जगह पे in the case of handle, ठीक है, in the case of handle and wheel, तो देखो डी के जगह पे हम लोग टू एल लगा देंगे तो ये हो जाएगा हमारा हैंडल, ठीक है। तो व्हील के लिए हम लोगों ने वेलोसिटी रेशियो क्या देखा था, two D by D one minus D two, ठीक है। तो डी के जगह पे अगर आप टू एल लगा देंगे तो ये अल्टीमेटली जो है ये फॉर्मूला आ जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका हैंडल के लिए फॉर्मूला, ठीक है। अगर आपके Differential Wheel and Axle में व्हील के जगह पे हैंडल है तो डेफिनेटली इस फॉर्मूला को यूज़ कीजिएगा। चलो, तो इतना कंसेप्ट आप लोगों को समझ में आ गया है। तो हम लोग अभी करेंगे एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम, ठीक है। तो इसके लिए पूरा जो है मुझे इरेज करना होगा एंड मैं आगे जो है आप लोगों को और भी न्यूमेरिकल कराऊंगा, लेकिन सबसे पहले तो सिलेबस को ख़त्म करना होगा। एक ही, एक या दो न्यूमेरिकल करके हम लोग जो है अभी जो है सारे मशीन्स को सीखने वाले हैं, ठीक है। एक से दो ही न्यूमेरिकल मैं कराऊंगा हर एक मशीन के लिए एंड लास्ट में सारे सिलेबस कंप्लीट हो जाने के बाद ओके मैं आपको और भी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम कराऊंगा सभी चैप्टर्स से, सभी चैप्टर्स से। चलो तो फिर अभी हम लोग क्या करेंगे, एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम जो है सॉल्व करने वाले हैं। तो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को पहले मैं लिखा देता हूँ। The larger and smaller diameter of the, the larger and smaller diameter of the differential Wheel and axles are, are कितना दिया गया है, are 80 mm and 70 mm, 80 mm and 70 mm respectively, ठीक है। तो ये जो डायमीटर दिया गया है दोस्तों, ये दोनों एक्सेल का ही डायमीटर है, एक लार्जर एक्सेल एक स्मॉलर एक्सेल, दोनों का जो है डायमीटर दिया गया है। उसके बाद the effort is applied to the wheel of diameter, uh, 250 mm, the effort of the, the effort, अच्छा, the effort is applied, sorry, the effort is applied, applied on the wheel, on the wheel of diameter 250 mm, ठीक है, ये 250 है, 250 mm का व्हील है। What is the velocity ratio? Okay, पहला सवाल तो पूछा गया है आपका, what is the V R, velocity ratio, what is the velocity ratio. Then उसके बाद बताया गया है find efficiency, find the efficiency, efficiency if या फिर when a load of, a load of 1075 newton, 1075 है, सॉरी 1050 है, अच्छा 1050 is lifted by an effort of, of 25 newton, 25 newton, ठीक है। तो ये है सवाल, तो ये पूरा सवाल जो है लिख लीजिए एंड लिखने के बाद वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके खुद से ट्राई कीजिए, ठीक है। वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके खुद से ट्राई कीजिए, बाकी मैं सोल्यूशन जो है आपको यहाँ पे करवा देता हूँ। ओके, चलो आई थिंक आप लोगों ने ट्राई कर लिया होगा। तो अब मैं स्टार्ट करता हूँ इसका प्रॉब्लम सॉल्व, कैसे इसका सोल्यूशन किया जाएगा। देखो सबसे पहले हमें क्या-क्या दिया गया है वो देख लेते हैं। डी दिया गया है कितना, 250 mm। अब ये डी क्या है ये मत पूछिएगा, D is the diameter of wheel, ठीक है। एंड डी वन दिया गया है 80 mm, अब ये डी वन क्या है, ये डी वन है आपका क्या है बोलो तो लार्जर डायमीटर वाले एक्सेल का diameter, okay. And D two कितना होगा, सेवेंटी एम एम, ओके, ठीक है ना। तो यहाँ से जो है हम लोग वेलोसिटी रेशियो निकाल सकते हैं। तो by using this three values we can determine the velocity ratio of the machine. Velocity ratio एक नंबर क्वेश्चन का जो आंसर है वो क्या होगा, velocity ratio is equal to हम लोग जानते हैं two D upon D one minus D two. तो यहाँ पे आपको टू इंटू दो सौ पचास करना है into D one eighty minus seventy, and ये निकला आपका क्या टू इंटू दो सौ पचास, नीचे रहेगा दस, तो दस से दस हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका पचास। तो velocity ratio is fifty, velocity ratio is fifty, okay. चलो तो दूसरे सवाल पे चले आते हैं। दूसरे सवाल पे क्या कहा गया है, find the efficiency when a load of thousand fifty newton is lifted by an effort of, uh, twenty five newton. तो देखो एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या है, हम लोग जानते हैं M A by V R, ठीक है, M A by V R. तो यहाँ से अगर हम लोग एम ए का वैल्यू अलग से निकाल लेते हैं, वी आर का वैल्यू हमें पता है, तो हम लोग डायरेक्ट इसका निकाल सकते हैं। अदर देन दूसरा मेथड क्या है कि हम लोगों ने जो फॉर्मूला देखा था उसको भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ओके। वो फॉर्मूला क्या था, डब्लू, वो फॉर्मूला आपका मैंने अभी लिखा है आप लोगों को, W D one minus D two and नीचे रहेगा two P D, D one minus D two and नीचे रहेगा टू पी डी, ओके। तो आप इस वाले को यूज़ कर सकते हैं, इस वाले को भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस वाले को यूज़ कीजिए क्योंकि ये बहुत ही सिंपल है, हम लोग इसको पहले से जो है पढ़ते आ रहे हैं। M A by V R is equal to efficiency, V R हमें पता है तो एम ए निकालने में क्या देरी है। एम ए निकालेंगे कैसे, एम ए निकालने के लिए हमें जानना होगा लोड एंड एफोर्ट का वैल्यू। तो लोड क्या पे है यहाँ पे हज़ार पचास एंड एफोर्ट है ओनली ट्वेंटी फाइव। तो हज़ार पचास को जो है हम लोग ट्वेंटी फाइव से अगर डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, ट्वेंटी फाइव फोर एंड ये टू, फोर्टी टू होगा, ठीक है, फोर्टी टू। तो एम ए जो है निकला हमारा कितना, फोर्टी टू। एम ए कितना निकला हमारा, फोर्टी टू। तो अब हम लोग जो है direct efficiency is equal to, efficiency is equal to M A का वैल्यू लगाएंगे फोर्टी टू एंड इधर लगाएंगे फिफ्टी। तो फोर्टी टू एंड फिफ्टी को आप डिवाइड कर लीजिए फटाफट से, कैलकुलेटर से डिवाइड कर लीजिए, तो आपका जो है एफिशिएंसी मिल जाएगा इस मशीन का forty two by fifty, that is zero point eight four, zero point eight four. Efficiency को अगर डेसिमल में लिखेंगे तो एट फोर होगा, अगर हम लोग इसको परसेंटेज में लिखेंगे तो इसके साथ हंड्रेड मल्टीप्लाई कर दो तो ये होगा एट्टी फोर परसेंट। तो this is the answer, okay. Zero point eight four या फिर eighty four percent is the efficiency of, of the Differential wheel and axle. देखो कितना आसान है, ठीक है। अगर आपको पूरा कंसेप्ट पता होगा ना तो बहुत ही आसान होगा। देखो कुछ ही लाइन में जो है हो गया। एंड एग्जाम के वक्त थोड़ा सा आप लोग लिख के करिएगा, डी क्या है इसको लिखिएगा, diameter of the wheel, D one D one, ठीक है। थोड़ा सा लिख के करिएगा तो फिर एग्जाम पे मार्क जो है इम्प्रेस हो जाएगा टीचर, ठीक है, आपको भर भर के मार्क्स देगा। ओके, भर भर के मार्क्स देगा। चलो तो आज का क्लास जो है हम लोग यही पे एंड करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग वर्म एंड वर्म व्हील के बारे में बात करेंगे। एंड, uh, अब तक हम लोगों ने जितने भी क्लासेस कर चुके हैं ऑलमोस्ट हमारा पूरा सिलेबस जो है कंप्लीट होने वाला है अभी। ओके, तो आप लोग जो है अपना प्रैक्टिसिंग जो है स्टार्ट कर दीजिए, रिवीजन करना स्टार्ट कर दीजिए अभी से, क्योंकि टाइम बहुत कम है, सब्जेक्ट्स भी बहुत सारे हैं। तो मेरा जो टारगेट है कि मैं इस क्लास मतलब ये सब्जेक्ट को जो है 15 दिसंबर से पहले जो है कंप्लीट करा दूं। एंड इसी महीने में मुझे जो एफ ई मतलब fundamental of electrical and electronics engineering उसको भी लगभग कंप्लीट कर देना है, 80 से 90% जो है कंप्लीट कर देना है। ओके, एंड आईटी सिस्टम का क्लास 5 नवंबर से, अ, 5 दिसंबर से स्टार्ट होगा। आप सभी लोगों के लिए कह देता हूँ 5 दिसंबर से जो है आईटी सिस्टम का क्लास होगा एंड उसको मैं 20 या फिर 25 दिसंबर से पहले ही कंप्लीट करा दूंगा। ओके, चलो तो आपको सिर्फ क्या करना है कि अपने दोस्तों को क्लासेस जो है शेयर करना है एंड क्लासेस देख के कैसा लग रहा है उसका रिव्यू जो है आपको कमेंट पे देना है कि आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं, और कोई सुधार की ज़रूरत हो तो भी आप सजेस्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं अगर पर्सनल बात हो। ओके, कोई चलो तो अपना स्टडी बराबर करते रहना एंड तबीयत का भी ख्याल रखना। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.